Hello parents and welcome back to my channel. हमें पता है कि बच्चों को हर रोज़ मसाज करना चाहिए। मसाज के बहुत सारे फ़ायदे बच्चों को मिलता है, बट क्या समर सीजन में भी हमें हर रोज़ बच्चों को मसाज करना चाहिए? कौन सा ऑयल बेस्ट होगा बच्चों को समर सीजन में मसाज देने के लिए, या क्या-क्या रूल्स फॉलो करने चाहिए खास करके समर सीजन में बच्चों को मसाज देने के लिए? ये सवाल बहुत सारे पेरेंट्स के मन में आता है। आज हम इन्हीं टॉपिक के ऊपर डिटेल में बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि इस वीडियो को पूरा देखिए, आप लोगों को बहुत सारी नई जानकारी मिलने वाली है। और अगर पसंद आ जाए लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को भी SUBSCRIBE कर लीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। एक्चुअली गर्मियों में इतनी ज़्यादा स्वेटिंग होती है, चिपचिपापन होता है, जिस वजह से हमें लगता है कि शायद समर सीजन में हमें बच्चों को मसाज नहीं करना चाहिए। बट ऐसा नहीं है, हमें समर सीजन में भी बच्चों को हर रोज़ मसाज करना चाहिए। मसाज के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं जो बच्चों को मिलता है। बच्चों को मसाज करने से उन्हें गैस या कॉलिक का प्रॉब्लम बहुत हद तक कम होता है। बच्चों को मसाज करने से उनकी बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है, जिस वजह से उनकी ग्रोथ और डेवलपमेंट अच्छे से होता है। बेबीज़ के बोन स्ट्रॉन्ग करने में मसाज बहुत हेल्प करता है। स्किन के लिए भी बहुत अच्छा होता है मसाज करना। स्किन टोन इंप्रूव करने में हेल्प करता है, स्किन मॉइस्चराइज रखता है, स्किन सॉफ्ट रखता है। बेबी और मदर के बीच का जो बॉन्ड है वो और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनता है मसाज देने से। और सबसे बड़ी बात, अगर आप हर रोज़ बच्चे को मसाज करेंगे तो बच्चे को नींद भी बहुत अच्छे से आती है। तो बच्चों को मसाज करने के इतने सारे फ़ायदे मिल जाते हैं और ये जो फ़ायदा है वो बच्चों को समर सीजन में मसाज करने से भी मिलता है। अब समर सीजन में बच्चों को मसाज करने के लिए कुछ रूल्स आपको फॉलो करने होंगे। वैसे तो विंटर सीजन में भी मसाज करने के लिए कुछ रूल्स आपको फॉलो करने पड़ते हैं, बट वो रूल्स अलग होते हैं। समर सीजन के जो रूल्स हैं वो बिल्कुल अलग हैं। जैसे कि समर सीजन में बच्चों को मसाज देने के लिए आपको कोई लाइट ऑयल यूज़ करना चाहिए जो चिपचिपा बिल्कुल ना हो, बॉडी में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए और बॉडी को हीट भी ना करे। तो अगर आप ऐसा कोई ऑयल चूज़ करेंगे तो बच्चे इजीली मसाज करेंगे समर सीजन में भी। अगर आप ऐसा कोई ऑयल चूज़ करेंगे जो चिपचिप कर रहा हो, क्योंकि गर्मियों में स्वेटिंग बहुत ज़्यादा होती है, तो चिपचिपा कोई ऑयल अगर आप यूज़ करेंगे बच्चे को मसाज देने के लिए तो उन्हें अच्छा भी नहीं लगेगा और उनके लिए अच्छा होगा भी नहीं। इसलिए आपको समर सीजन में ऐसा कोई ऑयल चूज़ करना चाहिए बच्चों को मसाज देने के लिए जो लाइट हो, स्किन में ईजिली एब्जॉर्ब भी हो जाए, चिपचिपापन बिल्कुल भी ना दे और, अ, जो बॉडी को ठंडा रखे, ना कि गर्म करे। सेकेंडली, ऑफकोर्स अपने बच्चे को आपको नहलाने से पहले ही ऑयल मसाज करना है। खास करके समर सीजन में आपको नहलाने से पहले ही बच्चे को ऑयल मसाज करना चाहिए और उसके बाद आपको बच्चे को अच्छे से नहला देना है और अच्छे से ऑयल जो है वो वॉश ऑफ कर देना है। और यूजुअली हम फ़ैन ऑफ करके ही बच्चे को मसाज करते हैं, बट अगर आपके एरिया में बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो आपको ज़रूर, अ, फ़ैन स्लो या मीडियम में रख के बच्चे को मसाज करना चाहिए। बच्चे को और ज़्यादा तकलीफ़ होगी वरना। तो इसीलिए अगर आपके एरिया में बहुत ज़्यादा गर्मी है तो आप फ़ैन स्लो या मीडियम रख सकते हैं बच्चे को मसाज करते टाइम।
और ख़ास करके समर सीज़न में बच्चे को धूप में बिठा के आपको मसाज बिल्कुल भी नहीं करना है। और समर सीज़न में लोशन से अच्छा होता है ऑयल, तो आप ऑयल ही चूज़ करें बच्चे को मसाज देने के लिए। अभी गर्मियों में कौन सा ऑयल आपके बच्चे को मसाज देने के लिए सही होगा, चलिए ये जान लेते हैं। सबसे पहले तो वर्जिन कोकोनट ऑयल या कोकोनट ऑयल बेस्ट होगा आपके बच्चे को समर सीजन में मसाज देने के लिए। कोकोनट ऑयल में विटामिन ई होता है जो बच्चे की स्किन का बहुत अच्छे से ख्याल रखता है। बच्चों का जो स्किन है वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव और डेलिकेट होता है, तो सेंसिटिव और डेलिकेट स्किन का बहुत अच्छे से ख्याल रखता है कोकोनट ऑयल। स्किन में इन्फेक्शन या रैशेस होने से प्रोटेक्ट करता है और स्किन को कूल भी रखता है। और कोकोनट ऑयल बिल्कुल लाइट होता है, स्किन में चिपचिपापन बिल्कुल भी नहीं देता है, स्किन में बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाता है और स्किन का बहुत अच्छे से ख्याल भी रखता है। और यूजुअली कोकोनट ऑयल से किसी को एलर्जी भी नहीं होता है और कोकोनट ऑयल जो है वो बॉडी को हीट भी नहीं करता है, बल्कि कोकोनट ऑयल यूज़ करने के बाद आपके बॉडी में एक ठंडक का एहसास भी होगा। तो आप खास करके गर्मियों में वर्जिन कोकोनट ऑयल यूज़ कर सकते हैं अपने बच्चे को मसाज देने के लिए। सेकेंडली ऑलिव ऑयल, आप गर्मियों में बच्चे को ऑलिव ऑयल से भी मसाज दे सकते हैं। ऑलिव ऑयल में भी हीटिंग प्रॉपर्टीज़ नहीं होता है, तो इसीलिए बॉडी को हीट भी नहीं करता है। इनफैक्ट ऑलिव ऑयल जो है वो स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज रखता है, सॉफ्ट और सफल बनाता है और स्किन को इन्फेक्शन और रैशेस से प्रोटेक्ट भी करता है। और ऑलिव ऑयल जो है वो स्किन टोन इंप्रूव करने में भी हेल्प करता है। तो आप गर्मियों में बच्चे को ऑलिव ऑयल से भी मसाज कर सकते हैं। और आप सिसमी ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, स्पेशली समर सीजन में बच्चों को मसाज देने के लिए। सिसमी ऑयल में विटामिन ए, बी और ई होता है जो बच्चे की सॉफ्ट और डेलिकेट स्किन का बहुत अच्छे से ख्याल रखता है, स्किन को मॉइस्चराइज बनाता है, सॉफ्ट रखता है और स्किन को इन्फेक्शन से और रैशेस से प्रोटेक्ट भी करता है। और सिसमी ऑयल भी बॉडी को हीट नहीं करता है, तो इसीलिए सिसमी ऑयल आप यूज़ कर सकते हैं स्पेशली समर सीजन में बच्चों को मसाज देने के लिए। तो ये तीनों ऑयल आप अपने बेबी को मसाज देने के लिए यूज़ कर सकते हैं, खास करके समर सीजन में। और अगर आप किसी ब्रांड का ऑयल यूज़ करना चाहते हो बेबी को मसाज करने के लिए, तो मैं प्रेफर करूँगी himalaya baby massage oil, जो बिल्कुल लाइट वेट है और स्किन में चिपचिपापन बिल्कुल भी नहीं देता है, स्किन में बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाता है और स्किन में रैशेस और इन्फेक्शन भी नहीं होने देता है और बिल्कुल लाइट है। तो समर सीजन में आप himalaya baby massage oil use कर सकते हैं। एक और ऑयल मैं यहाँ पे मेंशन करूँगी जो कि है baby hug massage oil. Baby hug massage oil भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। ये भी बिल्कुल लाइट है, चिपचिपापन बिल्कुल भी नहीं देता है, स्किन को ठंडा भी रखता है और स्किन में बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब होकर स्किन को सॉफ्ट और सफल भी बनाता है। तो आप बेबी हग massage oil भी यूज़ कर सकते हैं समर सीजन में अपने बच्चे को मसाज देने के लिए। यूजुअली मैं virgin coconut oil, Himalaya baby massage oil और baby hug massage oil use करती हूँ समर सीजन में अपनी बेटी को मसाज करने के लिए। सो समर सीजन में भी आप अपने बच्चे को हर रोज़ मसाज दे सकते हैं। मसाज के बहुत सारे फ़ायदे हैं जो आपके बेबी को मिल जाएगा समर सीजन में भी अगर आप अपने बच्चे को मसाज करेंगे तो। बस आपको एक अच्छा सा massage oil आपके बेबी के लिए चूज़ करना है। तो बस आज के लिए इतना ही। I am sure कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी, तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा पेरेंट्स तक पहुँचाइएगा। Thank you for watching.